Hello students, welcome to Sadguru ITI. मैं हूं अजीत सर, Sadguru ITI के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर स्वागत करता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई करते होंगे। तो हम लोग बहुत अच्छे से फर्स्ट चैप्टर को कंप्लीट कर चुके हैं और साथ में ऑब्जेक्टिव प्रश्न भी कर लिए हैं, कुछ क्वेश्चन कर लिए हैं और न्यूमेरिकल भी हम लोग बना ही रहे हैं। तो चलिए, उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे से रिवीजन कर रहे होंगे। तो चलिए आज का हम अगला न्यूमेरिकल देखते हैं। आज का पहला न्यूमेरिकल दिया हुआ है, देखिए 20 केजी और 25 केजी के दो बल एक दूसरे से 60 डिग्री का कोण बनाते हुए कार्य कर रहे हैं। ओके, 20 केजी और 25 केजी के दो बल एक दूसरे से 60 डिग्री का कोण बनाते हुए कार्य कर रहे हैं, तो इनका परिणामी बल ज्ञात करो। ओके, तो इनका परिणामी बल ज्ञात करना है। तो चलिए मैं आप लोगों को बताता हूँ। देखिए, एक तो सिंपल फॉर्म में होता है कि किसी भी बॉडी पर अगर बल लगा रहे हैं 20 केजी और 25 केजी, अगर ऐसे दिया रहता है एक ही दिशा में, तो हम इसको कैसे निकालते हैं आप लोगों को मालूम है, डायरेक्ट जोड़ दिया जाता है। लेकिन जब एंगल दे दिया रहेगा, जब एंगल दे दिया रहेगा, जब आपको कोण दे दिया रहेगा, तो परिणामी बल कैसे निकाला जाता है? परिणामी बल कैसे निकाला जाता है? तो आप लोग को एक फार्मूला होता है, मैं लिखवा देता हूँ और लिखवाया भी हूँ, आप लोग को याद होगा बेसिक में जब थ्योरी का आप लोग को क्लास कराए थे तो उसमें मैं आप लोग को परिणामी बल बहुत अच्छे से एंगल पे निकाला हूँ समांतर चतुर्भुज में। तो देखिए, आर बराबर under root P square plus Q square plus two P Q cos theta. क्या होता है? आर बराबर P square plus Q square plus two P Q, two P Q cos theta. Okay, ये आप लोगों को हमने पढ़ाया था। ओके, तो चलिए मैं आप लोगों को बताता हूँ। तो चलिए देखिए, तो आपको पहले यहाँ पे मान देख रहा हूँ कितना कितना दिया है। देखिए, अगर मान लीजिए अगर आप P बराबर कितना दिया है 20 के जी, P बराबर कितना 20 के जी और Q बराबर 25 के जी। ओके, और आपको एंगल कितना दिया है थीटा बराबर 60 डिग्री, सारा वैल्यू दिया हुआ है। ओके, सारा मान आपको दिया है, P बराबर 20 के जी, Q बराबर 25 के जी और थीटा बराबर 60 डिग्री। तो चलिए हम मान पुटअप कर देते हैं। R बराबर P का मान कितना दिया है तो 20, तो 20 का स्क्वायर कर देंगे। फिर Q का मान कितना दिया है 25, तो 25 का देखिए स्क्वायर और प्लस टू पी, पी का मान कितना दिया हुआ है गुणे बीस और Q का मान 25 और कॉस 60 डिग्री।
ओके, कितना कॉस साठ डिग्री। तो चलिए हम इसको बनाते हैं। चलिए देखिए, बीस का स्क्वायर कितना हो जाएगा? चार सौ, और पच्चीस का स्क्वायर छः सौ पच्चीस प्लस, तो देखिए अगर इसे गुना करेंगे तो पच्चीस दूनी पचास और पचास दूनी सौ, तो कितना हो जाएगा? एक हज़ार। और कॉस साठ डिग्री का मान कितना होता है? कॉट कॉस साठ डिग्री का मान बताइए आप लोग जल्दी कितना होता है। तो कॉस साठ डिग्री का मान होता है आपको एक बटा दो। कितना होता है? एक बटा दो। तो आप जब इसको कैलकुलेशन कीजिएगा तो ये कितने बार में जाएगा? पाँच सौ बार में। ओके, तो आप इस टोटल को हम लोग जोड़ लेते हैं। चलिए इस टोटल को हम जोड़ लेते हैं। तो देखिए पहले देखिए ये छः चार दस हो गया, छः चार दस। तो चलिए ये अब बड़ा नहीं करते हैं, अब तो ये छोटे में ही हो जाएगा। छः चार दस और दस पाँच पंद्रह, छः चार दस और पाँच पंद्रह, और ये कितना हो जाएगा? पच्चीस। तो कितना हो जाएगा? पंद्रह सौ पच्चीस। ओके, अब आपको पंद्रह सौ पच्चीस हो गया। अब आपको पंद्रह सौ पच्चीस इधर कहीं ए, आपको रूट में नहीं दिया हुआ, आपको रूट का मान निकाल दिया है। ओके, तो एक बात बताइए, आप लोगों को मालूम होगा कि पंद्रह सौ पच्चीस किसका स्क्वायर होता है। अब नहीं भी बता सकते हैं तो अगर नहीं भी बता सकते हैं आप गेस कर सकते हैं। ऑप्शन के अनुसार अगर जल्दी आप बनाना चाहते हैं तो गेस भी कर सकते हैं। देखिए कैसे गेस करेंगे, तो आपको सोलह सौ का रूट मालूम होगा। सोलह सौ का रूट कितना होता है? चार का रूट, सोलह का रूट चार और डबल जीरो का मान चालीस, यानी सोलह सौ का मान होता है चालीस। ये कितना है? पंद्रह सौ पच्चीस। यानी कहने का मतलब है कि पंद्रह सौ से कुछ ही ज़्यादा है। पंद्रह सौ, ये सोलह सौ पंद्रह सौ से कम है। कहने का मतलब है पंद्रह सौ पच्चीस जो है सोलह सौ से कुछ ही कम है, पचहत्तर, यानी कहने का मतलब चालीस से उनतालीस होगा या तो अड़तीस होगा। तो देखिए ऑप्शन में ये तो चाल इकतालीस दिया है, ये तो आपको मालूम है कि ये सोलह सौ के बाद ही होगा। ये अट्ठाईस है तो पच्चीस का कितना होता है स्क्वायर? पच्चीस का स्क्वायर छः सौ पच्चीस होता है। ये तो होगा नहीं, ये भी नहीं होगा। तो आपको हमको लगता है कि यही एक उनतालीस पॉइंट नौ जीरो फाइव, क्योंकि सोलह सौ से थोड़ा सा कम है, तो हमारा ऑप्शन कितना हो जाएगा? उनतालीस पॉइंट जीरो फाइव। ऑप्शन क्या हो जाएगा? उनतालीस पॉइंट जीरो फाइव हो जाएगा। एक बार और देख लीजिए, मैं आप लोग को जल्दी बता देता हूँ। जब आपको दो बल दिया रहेगा और दो बल देकर एक ही दिशा में सिंपल फॉर्म में पूछ देगा कि परिणामी बल बताइए, तो परिणामी बल कैसे निकलेगा? दोनों को जोड़ देंगे। लेकिन अगर आपको साथ में एंगल दे दिया, अगर एंगल दे दिया रहेगा तो क्या करेंगे आप? ये फार्मूला लगाएंगे।
ओके, आर बराबर P square plus Q square plus two P Q cos theta. P का मान बीस, क्यू का मान पच्चीस और थीटा का मान साठ डिग्री। अब देखिए, अब जो लोग वीडियो शुरू से नहीं देख रहे उन लोग को परिणामी बल समझ में नहीं आएगा। परिणामी बल मैं आप लोग को बता दिया हूँ, एक बार और बता देता हूँ। परिणामी बल मतलब होता है कि किसी भी वस्तु पर हम एक से ज़्यादा बल लगाते हैं। मान लीजिए चार पाँच बल लग रहा है किसी वस्तु पर, मान लीजिए पाँच व्यक्ति बल लगा रहे हैं और सब अलग अलग बल लगा रहे हैं, तो पाँचों व्यक्ति के अलावा एक और व्यक्ति आ गया और उन पाँचों व्यक्ति के बराबर वो अकेले एक बल लगा दे रहा है, वो अकेले बल लगा दे रहा है, तो उसी को हम क्या कहेंगे, परिणामी बल कहेंगे, ठीक है ना। उन पाँचों का परिणामी बल क्या कहलाएगा, वही आदमी अकेले उस दीवार को घसका दे रहा है। ओके, तो इसी को हम परिणामी बल कहते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को समझ में आया होगा। और इसमें मान आप पुटअप कर देंगे, स्क्वायर करने के बाद सब कैलकुलेशन है, आप जोड़ेंगे। और सिंपल फॉर्म में आप जैसे रूट निकालते हैं वैसे आप लोग रूट निकाल लेना, वर्गमूल जैसे आप लोग निकालते हैं ऐसे पंद्रह सौ पच्चीस ऐसे करके निकालते हैं आप लोग। तो तीन से करेंगे तो तीन तीन आई नौ हो जाएगा, पंद्रह ऐसे आप पंद्रह छः दो, तो फिर यहाँ पर ये तीन है तो तीन यहाँ लिख दिया जाता है। ओके, ऐसे आप लोग करते हैं। फिर आप यहाँ पे ऐसा कोई मान रखे पाँच, ऐसे क्या मान रखे कि यहाँ पे कैलकुलेशन होगा बनाने ला। तो ओके स्टूडेंट्स, तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को समझ में आ गया होगा और आप लोग अच्छे से रिवीजन भी करते होंगे। तो चलिए स्टूडेंट्स, तो हम लोग यहीं तक क्वेश्चन रखते हैं और कल हम अगला न्यूमेरिकल करेंगे। तो thank you students, अच्छे से रिवीजन करते रहिए आप लोग।